जिला मंडी के धरंपूर ब्लॉक में पंचायत प्रधानों के चुनाव करवाने की अधिसूचना राज्य चुनाव आयोग ने जारी कर दी है। प्रधान पद का रोस्टर जो पहले जारी हुआ था वही लागू किया जाएगा। इसका कितरा फर्क पड़ेगा जैसे जो आपको इंप्रवाइज लगाना पड़ेगे उसके बारे में क्या है। थोड़ा सा यह जब आज हमने श्रेडियूर देखा है कि पहले हम ऐसा करते है कि जब तीन चरण में चुनाब होता था तो मालने चे हमारे 298 भूट है 298 भूट है 298 भूट उसमें एक चरण में 100 बूट पर जमनते तो 100 ती में हमें पनानी पड़ती थी चाह लोग उते ते 400 इंप्रोईज में चल जाता था तो अब कि एक दिन की वज़ा से हमें थोड़ी समस्या आएगी तो देखेंगे अभी असा है कि हमारे स्कूल्स कॉल्जेज भी रूटी में चल रहे हैं बाकी ऑफिसे वाले पीजी हैं तो अगर स्टाफ यहां पे पूरा नहीं हुआ तो उपयक मोदे से यह आग्रे करेंगे कि वह तो इन जगा लोगों को नहीं जाना पड़ेगा पर जो एक दिन में स्टाफ जाएब होगा हम उमीद करते हैं कि उसे हम जिला प्रशासन के सहयोग से करने के अच्छा से अन्यवाद एट ही हमारे स्टेट का वो करता है भार्जिंद्र रचनायोग तो इनकी वोटर लिस्ट भी किया प्रिचायतों में जगा जगा ना से प्रेंटर्स बांते बलकि बैनर्स भी लगाए उसी के प्रिणाम स्वरूप लगभग ब्यारीस सो नए वोट हमारे धर्मपुर ब्लॉक में बने हैं पच्छपन सो क्या तोटर इसमें कुछ कटे हैं कुछ ठूटिया ठीक तो नमांकन 22 से शुव है उसे साथ दिन पहले आप खुद लगा रहें कि अभी वी दो तीन दिन लोगों के पास हैं कि वो जाके अगर आप कोई छूट गया है तो वोट अपना बनवा सकता है एक सर और है इसमें जैसे कोई चुनाब आर गया है पिछे जो हमारे उपको पर अगर सरक्षर मांकयाओ जो हमारे आप बग्रादी करिया है अगर और सम पंचायत की काली हो के यह वोट cleanse यह जो है इसे तरह बार के जगह भी आयो सकते हैं cbD तो कोई बार नहीं है आप जुनाव कर सकते हैं जैसा आपने अभी बताए कि आज ही राजय निर्वाक्चन आयोग ने धर्मपुर में जो हमारे प्रधानपत के चुनाव पहले नहीं हुए थे तो उस चुनाव हेत्व आज अधिसूचना जारी कर दी है इसमें 22-24 इन तीन दिन नॉमिनेशन होंगे प्रधानपत के लिए ग्यारा से तीन बजे के बीच और ये जो हमारी पिंचायद घर है वहीं पे होंगे पैसे इसका प्रोग्राम आज फॉर्म 17 है शाम तक उपाइपन होते जाली कर देंगे जिसमें कि यह बताया जागा कि नॉ नॉमिनेशन विए जाते हैं तो बाइस तेस चौबिस को सकते हैं नॉमिनेशन फॉर्म नॉमिनेशन फॉर्म लेंगे पर 25 तरीक को अब्धान भर्याँ नांगकन पतर वह विड्रॉल कर सकते हैं डस से तीन बजय के बीच भड़ स्थाइस की शाम को ही जो फाइनल इस्ट लग जाएगी जैसा आपने बताया कि इस बार एक ही चरण में साथ अपरायल को आठ बज़े से लेके चार बज़े तक के मद्धे ये चनाब होगा उसे दिन शाम को वहीं पर पंचायद धर में ही इसकी काउंटिंग करके रिजल्ट निकाल दिया जाएगा इसमें और है जैसे नए बोटर कब तक अबना बोट बना सकते हैं इस संधर मैं यह बताओंगा पिश्टी बार बहुत जगा यह शिकायत आई जक्त मद्दान के दिन यह शिकायत आई कि भी हमारे नाम नहीं कन्फूजन इसलिए हो गई थी क्योंकि उस समय इलेक्शन कमिशन इंडिया का भी रिविजन चल रहा था मैं यह बतातूं आपके मात्यों से कि इलेक्शन कमिशिल ऑफ इंडिया की जो वोटर लिस्ट होती है उसमें उससे हम करवाते हैं विधान सभा और लोग सभा के चुनाव उसमें उनका रिविजन चल रहा था बहुत दोगन उसमें न